युद्ध पर एक और सवाल मेरे को पूछना है आपसे सर, पर उससे पहले क्योंकि तेल की बात ही सबसे पहले निकल कर आती है, थर्सडे से आज तक 20 परसेंट का उछाल तेल में हमने देखते हैं। अब तो हमारी जेब पर भी असर पड़ेगा, ओएमसीज भी अब रिटेल लेवल पर दाम बढ़ रहे हैं। आपका भी कोरिलेशन है तेल के दाम और बाजार के एक्शन का, कैसे देखें? 120 के करीब अब ब्रेंट आते हुए दिख रहा है।
नेगेटिव है दीप, इसमें कोई डाउट ही नहीं कि अठानवे डॉलर के आसपास आने के बाद वापस से एक सौ अठारह डॉलर के आसपास आता हुआ दिख रहा है। इससे दो मतलब निकलते हैं, न सिर्फ हमारी जेब पर बोझ पड़ना है, इकोनॉमी पर खर्चा बढ़ना, वो तो अपनी जगह है ही, लेकिन इसका मतलब ये कि कच्चे तेल के बढ़ते हुए दाम आपको थोड़ा अनकंफर्टेबल फीलिंग देते हैं कि दुनिया में सब कुछ ठीक नहीं है।
जी।
अगर आप ये सोचते थे पिछले हफ्ते कि सब कुछ ठीक होने जा रहा है, सब कुछ बढ़िया है, सो इसीलिए हम लगातार यही कह रहे हैं कि थोड़े दिन तक आप कच्चे तेल के दाम के साथ बाजार को जोड़कर देखिए, और कच्चे तेल के दाम जैसे ही बढ़ने लगे, कल आपने बाजार में एक करेक्शन देख लिया, आज फिर से मजबूत है, इसका मतलब क्लियर है कि ऊपर बाजार के लिए टिकना मुश्किल होगा।
यस।
दूसरा, अस्सी पैसे ही सही, शुरुआत तो हो गई है, अब लगभग लगभग आप हो सकता है रोज ही आप इस तरह से हमारे यहाँ पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ते हुए देखें, और सरकार ने उसके होलसेल में डीजल के दाम बढ़ाकर इंडिकेशन दे ही दिया था।
शुरुआत तो हो गई, ऐसे ही देखें जी, बिल्कुल।
सो मेरा ये समझना है कि कच्चा तेल अभी भी हम पर भारी पड़ेगा, और जब तक कच्चा तेल ऊपर के लेवल पे है हमारे लिए बहुत मजबूती दिखाना मुश्किल काम है।
यस सर
इसलिए स्ट्रेटेजी वही है दीप, आपको याद होगा हम लास्ट गुरुवार को यही बात कर रहे थे जब सत्रह हजार तीन सौ पचास पहुंचा, कल भी यही बात कर रहे थे कि जब हमने पंद्रह हजार आठ सौ, नौ सौ, सोलह हजार के नीचे आपको डरने नहीं दिया, या मैं आपको ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होने देना चाहता कि, कि अब सब कुछ ठीक हो गया, सब खरीद लीजिए।
जी, जी बिल्कुल,
नहीं, जहां जितना कैश में आ सकते हैं उतना कैश में हर लेवल पर रहना है।
हम्म यस
हर वक्त आपके पास पैसा रहना चाहिए। कभी भी इस अभी के माहौल में आपको फुल इन्वेस्टेड होना ही नहीं है, राइट, होना ही नहीं है, भले छूट जाए अपॉर्चुनिटी, भले आपने पंद्रह हजार आठ सौ पे आप पूरा नहीं लगा पाए, हमने करीबन करीबन मेरे ख्याल से पचास साठ परसेंट लगाने की बात की थी, उससे ज्यादा हम भी नहीं, लेकिन कोई बात नहीं, पचास साठ परसेंट में ही बन गया ना अपना नसीब।
होना ही नहीं है। कहा था आपने, यस, हम्म बनाना अच्छा बना, बिल्कुल,
सब ये समझो कि इस मार्केट में पैसा बन रहा है, कितना बन रहा है बड़ी बात नहीं है, बन रहा है वो बड़ी बात है, लग नहीं रहा है वो बड़ी बात है।
हम्म करेक्ट, बन रहा है वही बड़ी बात है, बिल्कुल बिल्कुल,
इसलिए हमें सावधान रहना। हमारा स्टैंड बहुत क्लियर है। आ, नीचे आएगा सोलह हजार उसके आसपास, भगवान ना करे वापस आए, लेकिन वहां पर हम कॉन्फिडेंट होकर खरीदेंगे। ऊपर आएगा सत्रह चार सौ, सत्रह आठ सौ कंजेशन जोन है, उसके आसपास जब पहुंचेंगे वहां हल्का होना है। सो दोनों तरफ के ट्रेड और बाकी तो ट्रिगर्स आपके सामने ही है कि भाई कोई रशिया यूक्रेन वाला मामला हो, क्रूड का मामला, उसको देखकर हम डिसाइड करेंगे। लेकिन जब क्रूड आपके लिए एक सौ अठारह डॉलर पे है तो खरीदने का बहुत कंफर्ट बनता नहीं है।
बनता नहीं है।